नमस्कार बच्चों, मेरा नाम मीनाक्षी शर्मा है और मैं आपकी संस्कृत टीचर हूँ। इससे पहली वीडियो में मैंने आपको आपकी पाठ्य पुस्तक रुचिरा द्वितीय भागे का दूसरा पाठ दुर्बुद्धि विनश्यति के बारे में बताया था और इस पाठ के मैं कछुए और हंसों की कहानी सुनाई थी। यह कहानी कहाँ से ली गई है? यह कहानी पंचतंत्र से ली गई है। इस वीडियो में मैं आपको इस पाठ के अभ्यास कार्य करवाऊंगी। तो इस अभ्यास कार्य का पहला प्रश्न है उच्चारणम कुरुत, उच्चारण करो। इसमें क्या है, नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं तो हमको उनका उच्चारण करना है। तो आप सभी मेरे साथ बोलिए। फुल्लोत्पलम, कम्बुग्रीवः, उक्तवान, भवद्भ्याम, अवलंब्य, आवाभ्याम, हृदम, उड्डीयते, पक्त्वा, भक्षयिष्यामि, सुहृदां, भ्रष्टः। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरा, एक पदेन उत्तरत, एक पद में उत्तर दीजिए। कम्बु, तो हमें ये जो प्रश्न दिए गए हैं उनका क्या करना है, एक प्रश्न पद में उत्तर देना है। पहला है कूर्मस्य किम नाम आसीत्, कछुए का क्या नाम था? तो क्या नाम था कछुए का? कम्बुग्रीव है। तो इसका उत्तर होगा कम्बुग्रीव है। सरस तीरे के आगच्छन, सरोवर के किनारे कौन आए? कौन आए थे बच्चों? मछुआरे। तो मछुआरे को संस्कृत में क्या कहते हैं? धीवरा। तो इसका उत्तर हो जाएगा धीवरा। कूर्मः केन मार्गेण अन्यत्र गन्तुम् इच्छति, कछुआ किस मार्ग से दूसरी जगह जाना चाहता था? आकाश मार्गेण, आकाश मार्ग से। लंबमानं कूर्मं दृष्ट्वा के अधावन, लटकते हुए कछुए को देखकर कौन दौड़े? पौराः, पौरा यानी नागरिक। नेक्स्ट है अधोलिखित वाक्यानि कः कम प्रति कथयति इति लिखत। नीचे लिखे हुए वाक्यों को किसने कहा और किसके लिए कहा, ये लिखना है। जैसे प्रातः यद उचितम तत् कर्तव्यम, प्रातः जो उचित होगा वह करेंगे। ये किसने कहा था? हम दोनों हंसों ने कछुए से। दूसरा है अहम भवदभ्याम सह आकाश मार्गेण गन्तुम इच्छामि, मैं आप दोनों के साथ आकाश मार्ग से जाना चाहता हूँ। किसने कहा था? कछुए ने। और किससे कहा था? हंसों, हंसों प्रति, हंसों से। अत्र क्या उपाय, इसका क्या उपाय है? तो ये किसने कहा है? दोनों हंसों ने कहा है कछुए से। नेक्स्ट है अहम उत्तरम न दास्यामि, मैं उत्तर नहीं दूंगा। ये किसने कहा था? कछुए ने कहा था हंसों प्रति, हंसों से। यूयम भस्म खादत, तुम सब भस्म खाओ, राख खाओ। ये किसने कहा है? कूर्म है।
कछुए ने कहा है नागरिकों से, पौरान प्रति। चौथा क्वेश्चन है, मंजूषात क्रियापदम चित्वा वाक्यानि पूरयत। मंजूषा में दिए हुए क्रियापदों को चुनकर वाक्यों को पूरा कीजिए। तो हमें क्या करना है, ये जो सारणी ब्लू कलर की सारणी दी हुई है, इसमें से शब्दों को, क्रियापदों को चुनकर वाक्यों को पूरा करना है। हंसाभ्याम सह कूर्मो अपि उड्डीयते। हंसों के साथ कछुआ भी उड़ रहा है। अहम किंचिदपि न वदिष्यामि, मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा। यह हितकामनाम सुहृदाम वाक्यम न अभिनंदति। हित की कामना करने वालों मित्रों को बात को जो नहीं मानता है। एकः कूर्मः अपि तत्रैव प्रतिवसति स्म। एक कछुआ भी वहाँ ही रहता था। अहम आकाश मार्गेण अन्यत्र गन्तुम् इच्छामि। मैं आकाश मार्ग से दूसरी जगह जाना चाहता हूँ। वयं गृहं नीत्वा कूर्मं भक्षयिष्यामः। हम सब घर जाकर कछुए को भक्षण करेंगे। नेक्स्ट है पांचवा, पूर्ण वाक्येन उत्तरत। इसमें हमें क्या करना है, पहले तो उसमें क्या दिया था तीसरे प्रश्न में कि एक पद में उत्तर दिया था, अब इसमें हमें क्या करना है, पूरे वाक्य में उत्तर देना है। कच्छप है कुत्र गंतुम इच्छति। कच्छप कछुआ कहाँ जाना चाहता था, तो कहाँ जाना चाहता था, दूसरे तालाब में। तो इसको कैसे लिखेंगे, कच्छप है अन्यम हृदम गंतुम इच्छति। कच्छप अन्यम हृदम गंतुम इच्छति। कच्छप कम उपायम वदति। कच्छों ने कछ कछुए ने क्या उपाय बताया? कच्छप हंसौ उपायम वदति। काम कम की जगह क्या हो जाएगा, हंसौ। किसको बताया उपाय, क्या उपाय बताया किसको, हंसों को। कच्छप हंसौ उपायम वदति। कच्छप ने हंसों को उपाय बताया। ये हम पाठ में से यहाँ से टिक कर लिए। वदति के बाद युवाम काष्ठदंडम एवं चंचुआ धारयताम अहम काष्ठदंड मध्ये अवलंब्य युवयो पक्षबलेन सुखेन गमिष्यामि। तुम दोनों लकड़ी के डंडे को चोंच में धारण करो और मैं लकड़ी के डंडे के लकड़ी के डंडे के बीच में लटक कर तुम दोनों के पंखों के बल से सुख से जाऊंगा। तो ये उपाय बताया। कच्छप हंसौ उपायम वदति के बाद आपको जो टिक लगवाया है वहाँ से लिखना है। लंबमानम कूर्मं मम दृष्ट्वा पौरः किम अवदन। लटकते हुए कछुए को देखकर नागरिक क्या बोले, तो उसका उत्तर लिखेंगे लंबमानम कूर्मं दृष्ट्वा पौरः, किम को हटा देंगे, पौरः अवदन, पौरा नागरिक बोले।
कि यहाँ से टिक लगा लीजिए। हंहो महद आश्चर्यम हंसाभ्याम सह कूर्मो अपि उड्डीयते। अरे बड़ा आश्चर्य है, हंसों के साथ में कछुआ भी उड़ रहा है। तो ये नागरिक बोले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कूर्मः मित्रयो वचनम विस्मृत्य किम अवदत्। कछुए ने मित्रों के वचन को भूलकर क्या किया? कूर्मः मित्रयो वचनम विस्मृत्य अवदत्। कछुए ने मित्रों के वचन को भूलकर कहा, यूयम भस्म खादत, तुम सब भस्म यानी राख खाओ। अब इसमें क्या करना है, छठा प्रश्न है, घटना क्रमानुसारम वाक्यानि लिखत। घटनाक्रम के अनुसार हमें वाक्यों को लिखना है। तो मैंने इन पर नंबर डाल दिए हैं। पहला कौन सा आएगा? कूर्मः हंसौ च एकस्मिन् सरसी निवसन्ति स्म। कछुआ और दोनों हंस एक सरोवर में रहते थे। फिर इसके बाद आएगा केचित् धीवरा सरस तीरे आगच्छन्। कुछ मछुआरे सरोवर के किनारे आए। तीसरा आएगा वयं श्वः मत्स्य कूर्मादीन मारिष्यामः इति धीवरा अकथयन्। हम सब कल मछली और कछुओं को मारेंगे, ऐसा मछुआरे ने कहा। इसके बाद आएगा कूर्मः अन्यत्र गन्तुम् इच्छति स्म। कछुआ दूसरी जगह जाना चाहता था। फिर आएगा कूर्मः हंसयो सहायतया आकाश मार्गेण अगच्छत्। कछुआ हंस की सहायता से आकाश मार्ग से गया। फिर आएगा लंबमानं कूर्मं दृष्ट्वा पौराः अधावन। लटकते हुए कछुए को देखकर नागरिक दौड़े। पौरा अकथयन वयं पतितं कूर्मं खादिष्यामः। नागरिक क्या बोले कि हम सब गिरे हुए कछुए को खाएँगे। कूर्मः आकाशात् पतितः पौरः मारितश्च। कछुए कछुआ आकाश से गिर गया और नागरिकों ने उसको मार दिया। तो ये मैंने आपको नंबर डाल दिए हैं, इसमें पहला, दूसरा, तीसरा, इस क्रम से इनको क्रम घटनाक्रम के अनुसार लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंजूषात पदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। मंजूषा से पदों को चुनकर खाली जगह को भरना है। ये एक कहानी है, इसमें क्या है, मंजूषा में जो शब्द दिए हुए हैं उनको चुनकर खाली जगह में भरेंगे, तो भरकर इस कहानी को पूरा करना है। एकस्य वृक्षस्य शाखासु अनेके काकाः वसन्ति स्म। एक वृक्ष की शाखा पर अनेक कौवे रहते थे। तस्य वृक्षस्य कोटरे एकः सर्पः अपि अवसत्। तो पहले इसमें क्या आ जाएगा, कोटरे। उस वृक्ष के कोटर में एक सांप भी रहता था।
काकानाम अनुपस्थितौ सर्पः काकानां शिशून् खादति स्म। कौवों की अनुपस्थिति में सांप कौवों के बच्चों को खा जाता था। काकाः दुःखिताः आसन्, कौवे दुखी हुए। तेषु एकः वृद्धः काकः उपायम् अचिन्तयत्। तेषु माने उनमें से एक बूढ़े कौवे ने उपाय सोचा। वृक्षस्य समीपे जलाशय आसीत्। वृक्ष के समीप जलाशय है। तत्र एका राजकुमारी स्नातुं जलाशयं आगच्छति स्म। वहाँ पर एक राजकुमारी स्नान के लिए आई। शिलायां स्थितं तस्याम् आभरणम् आदाय एकः काकः वृक्षस्य उपरि अस्थापयत्। शिला पर स्थित अपने आभूषणों को उतारकर उस, उसने शिला पर रख दिया। अपने आभूषणों को उसने उतारकर शिला पर रख दिया। एक काक एक कौवा वृक्ष के ऊपर बैठा था। राजसेवका काकम अनुसृत्य वृक्षस्य समीपम अगच्छन्। एक कौवे ने उसको उन आभूषणों को वृक्ष के ऊपर डाल दिया। राजा के सेवकों ने काकम अनुसृत्य कौवे का पीछा किया और वृक्ष के समीप पहुँचे। तत्र ते तम सर्पम च अमारयन्। वहाँ उन्होंने उस सांप को मार दिया। अतः एवोक्तम उपायेन सर्वं सिद्ध्यति। अतः सही कहा गया है कि उपाय से, बुद्धि से सभी कुछ सिद्ध होता है, सभी कुछ सिद्ध होता है। तो बच्चों, आज हमने इसके अभ्यास कार्य किए। अब नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट पार्ट के साथ उपस्थित होंगे। धन्यवाद।